समर्स में स्किन की केयर अगर आप करते हैं तो यकीन मानिए आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। आपके साथ मैं बहुत अमेजिंग टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो कि आपके स्किन पे अगर आपको ग्लो नहीं है आपकी स्किन के ऊपर तो वो ग्लो भी मिलेगा। आपकी स्किन लाइट होगी, मीन्स डार्कन साइड पे है अगर आपकी स्किन, और अगर ओपन पोर्स का प्रॉब्लम है तो ये भी उसका पूरी तरह से सफाया करेगा। ये जो रूटीन मैं आपको बता रही हूँ आप इसको कीजिए, हफ्ते भर के अंदर आपको इसके रिजल्ट्स मिलेंगे। मैं रूटीन बता रही हूँ, आपको डेली इसको फॉलो करना है बिना स्किप किए। तो चलिए बताती हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। वीडियो को पसंद आने पे उसको लाइक करना मत भूलिएगा। SUBSCRIBE का बटन जो है वो वीडियो के नीचे है और लाइक का बटन जो है वो भी वहीं पे है, तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। आज का जो Monica's fruitful care में आपको जो मैं टिप्स देने वाली हूँ, ये मैं खुद इसको हमेशा से करती आ रही हूँ। घर में ही इसकी केयर करके बहुत अच्छे से आप इसको भी अच्छे से हेल्दी रख सकते हैं, क्योंकि जो आपके हाथ कर सकते हैं वो किसी और के हाथ आपके बॉडी पे नहीं कर सकते। तो चलिए सबसे पहले दिन की शुरुआत कीजिए नींबू पानी के साथ, जो कि मैं करती हूँ। बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स मिलते हैं, क्योंकि सुबह सुबह जब आप विटामिन सी को कंज्यूम कर लेते हैं नींबू के फॉर्म में, तो आप एक बहुत अच्छी सी चीज़ अपनी बॉडी के अंदर दे देते हैं। तो एक गिलास पानी लीजिए, चाहे वार्म लीजिए चाहे नॉर्मल लीजिए, हाफ नींबू कट कीजिए और इसको पी जाइए। नींबू पानी को सिप सिप करके पीजिए। एंड then उसके बाद वो जो नींबू आपके पास है, अब अगर आप किचन में जा रहे हैं तो चाय बनाने के लिए कई लोग पीते हैं, तो थोड़ा सा दूध लीजिए ठंडा, उस नींबू का रस एक से दो बूंदे उसके अंदर डालिए, थोड़ी देर के लिए इसको रख दीजिए। जब ये फट जाए, जब ये छेना की फॉर्म में आ जाए, इसको लीजिए और अपने हाथों से फिंगर टिप से अच्छे से इसको मसाज कीजिए। कॉटन की हेल्प भी ले सकते हैं आप, तो इससे मसाज कीजिए और इसको थोड़ी देर के लिए चेहरे पे लगा रहने दीजिए। अब इसी के ऊपर पाँच एक मिनट के बाद हल्का सा हनी लीजिए, मीन्स आपको कुछ एक ड्रॉप्स, हाफ वन फोर्थ स्पून के करीब आपको हनी लेना है और इसके अंदर थोड़ा सा ही अपने हाथ के ऊपर इसी के बराबर आप दही डाल दीजिए, मिक्स कीजिए और इसी जो आपने दूध पहले लगाया था इसी के ऊपर आप जो है इसको लगा लीजिए। दस पंद्रह मिनट के बाद इसको हटा दीजिए। ये आपका सुबह सुबह का काम हो गया। अब जब आप नहाने जाते हैं, नहाने जाने से पहले आप एक दिन छोड़ के भी कर सकते हैं, चाहे तो डेली भी कर सकते हैं। आप तीन से चार जो टेबल स्पून है दही लीजिए, उसके अंदर दो टेबल स्पून आप इसके अंदर बेसन डालिए, थोड़ी सी टर्मरिक पाउडर डालिए, हल्दी डालिए और इसको अच्छे से मिक्स कीजिए। अगर आप चाहें तो इसके अंदर हनी भी ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ इतना सफिशिएंट है। जिनके पास घर में बना हुआ मेरी तरह ऑरेंज पील पाउडर है वो इसके अंदर वो भी डाल सकते हैं, हाफ स्पून के करीब। इनको अच्छे से मिक्स कीजिए और नहाते हुए सबसे पहले चेहरे पे लगा लीजिए। जब तक आप पूरी बॉडी पे इसको लगाएंगे, रब करेंगे, चेहरा जो है वो तब तक फाइव टू टेन मिनट्स हो जाएंगे। तो अच्छे से इसको हल्के हाथ से मसाज करते हुए इसको वॉश कर लीजिए। अगर आप चाहें तो फेस का काम जो है आप नहाने से पहले भी कर सकते हैं। दस पंद्रह मिनट इस पैक को लगा रहने दीजिए, देन इसको वॉश कर लीजिए। अगर आप ये इतना, जहाँ तक मैंने अभी बताया है आपको सुबह से लेके अभी तक का, इतना भी कर लेते हैं आप, हंड्रेड परसेंट इसके रिजल्ट्स जो हैं अपनी स्किन पे दो से तीन दिन के अंदर देखेंगे। अमेजिंग अमेजिंग स्किन हो जाएगी आपकी, बहुत बेहतर स्किन होने वाली है। तो ये किया आपने एंड उसके बाद आप नहाइए। कईयों को पसीने की बहुत ज़्यादा स्मेल आती है इन दिनों में, तो आप रोज़ वाटर लीजिए कोई भी कंपनी का, थोड़ा सा वो डाल दीजिए, या फिर हाफ नींबू जो है उसको पानी के अंदर एक मग्गे के अंदर डालिए एंड then उससे लास्ट वाला जो आपको पानी डालना है बॉडी के ऊपर उसी का डालिए। आप यकीन मानिए पूरे पूरे समर्स आपकी कहीं भी किसी तरह के कोई बॉडी में से मतलब बुरी वाली स्मेल नहीं आएगी। तो ये कीजिए, बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स होते हैं। आपको इवनिंग रूटीन के लिए सबसे बेस्ट है कि आप अगर आप करना चाहें तो फेस वॉश को यूज़ करते हैं तो कीजिए, क्योंकि जो लोग बाहर जाते हैं बहुत सारी डर्ट डस्ट उनके फेस पे होती है, तो उनको चाहिए कि वो फेस वॉश को यूज़ करें, नेचुरल चीज़ों को भी यूज़ करें, लेकिन वो थोड़ा फेस वॉश को भी यूज़ करें। उसको भी थोड़ा सा हम यहाँ पे ट्विस्ट देते हैं। थोड़ा सा बेसन लीजिए अपने हाथ पे एंड जो पंप आप फेस वॉश यूज़ करते हैं हल्का सा उसी के अंदर मिक्स कीजिए। दही चाहे तो दही भी डाल सकते हैं यहाँ पे। कहने का मतलब दही और बेसन के अंदर ही अपने फेस वॉश को हाथ में ही लीजिए और इससे ही अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कीजिए। आप करके देखिए, आपको इसके बहुत अमेजिंग रिजल्ट मिलने वाले हैं। आप यकीन मानिए, जब आप बेसन दही के अंदर अपने हल्के से फेस वॉश को डालते हैं, मीन्स एक पंप उसके अंदर डालते हैं, तो वो जो उसके रिजल्ट्स होते हैं वो आपके इतने अच्छे से स्किन को क्लीन करता है कि आप किसी भी चीज़ से इसको वो रिजल्ट्स आप नहीं दे सकते। यहाँ पे अब ओपन पोर्स के लिए सबसे बेस्ट रहते हैं समर्स, जब आपको इसको सही करना होता है। तो बहुत सारी वीडियोस में मैंने पहले भी बताया है कि आप खीरे का रस उसकी आइस बना सकते हैं, गुलाब जल की आइस बना सकते हैं आप, आप जो नारियल पानी है उसकी आइस बना सकते हैं। तो जिनको ओपन पोर्स का प्रॉब्लम है, साथ में टोनिंग चाहिए फेस पे, खीरे का बेस्ट रहता है, रोज़ वाटर का बेस्ट रहता है। नारियल पानी का जिनके फेस पे दाग धब्बे, ब्लेमिशेस या किसी तरह के भी कोई डार्क स्पॉट्स हों, उनके लिए बहुत ही बेहतर है। आप इसको लगाते जाइए, बहुत जल्दी से आप रिजल्ट्स एक्सपेक्ट मत कीजिए। रिजल्ट्स डेफिनेटली इसके हंड्रेड परसेंट आपको मिलेंगे, लेकिन पेशेंस आपको अपने साथ लेके चलना पड़ेगा।
तो ये कीजिए, डेफिनेटली इसको रिजल्ट्स मिलेंगे। ओपन पोर्स जो हैं आपके, हमेशा अगर आप उसको टाइट करते हैं उससे पहले अपने स्किन को हमेशा क्लीन कीजिए। जैसे कि मैंने आपको बताया, बेसन और दही के साथ जो घर पे रहते हैं, जो बहुत ज़्यादा डर्ट डस्ट के कांटेक्ट में नहीं आते हैं या पॉल्यूशन के कांटेक्ट में नहीं आते हैं, तो वो तो बेसन और दही के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन जो बाहर से आ रहे हैं वो थोड़ा सा इसके अंदर फेस वॉश डाल सकते हैं। जब आप ये करते हैं तो क्या होता है कि आपकी स्किन डीपली आप बहुत अच्छे से उसको क्लीन कर लेते हैं। आपके सारे जो भी ओपन पोर्स के अंदर गंदगी होती है वो सारी की सारी जो है वो बाहर निकल आती है। पोर्स ओपन हो गए हैं, अब हमें इनको साफ़ करने के बाद इस डोर को क्लोज़ करना है। उस पर हम लगाएंगे आइस। आइस जो मैंने आपको बता दी है, बहुत सारे और आइस भी हैं जो आप बना सकते हैं। एलोवेरा जूस की बना सकते हैं। Aloe vera juice market based ले लीजिए या फ्रेश लीजिए, पल्प निकालिए, ब्लेंड कीजिए, उसकी आइस क्यूब्स बना के रख दीजिए, बेहतरीन रिजल्ट्स मिलते हैं उसके आपको। तो जब आप इस तरह की छोटी-छोटी चीज़ें करते हैं, आप जब छोटी-छोटी चीज़ें करते हैं, आपको लगेगा बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, लेकिन जिस दिन आप करना स्टार्ट करेंगे बहुत ऐसी चीज़ें हैं कि जो बहुत प्रैक्टिकल हैं और जिनके रिजल्ट्स बहुत ही बेहतर होते हैं। आप इनको कीजिए और इससे पूरा फ़ायदा लीजिए। आगे भी बहुत सारी टिप्स मैं आपको समर की बताने वाली हूँ और आप बालों पे, स्किन पे क्या कर सकते हैं, समर्स में कौन से फेस पैक आपके लिए बेस्ट है, इवन की हेयर मास्क, जो कि बहुत कंफ्यूजन आज के टाइम में है। लोग कभी भी कोई भी चीज़ लगा लेते हैं किसी भी सीज़न को बिना देखे हुए। मेथी का पैक कभी भी इतना लोगों ने लगाया है पीछे कि आप मानिए कि जब हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो बहुत सारे लोग सिर्फ इसी क्वेश्चन के साथ आते हैं कि ये हमने जो है एक यूट्यूब पे देखा था मेथी का पैक इस तरह से लगाना था और हमने लगाया और बहुत सारी गर्मी जो है वो सिर के अंदर मीन्स बहुत उनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, स्किन पे इन्फेक्शंस और ये सब। इसका क्या कारण है इस पे भी मैं अलग से वीडियो बनाने वाली हूँ। तो इसलिए कहती हूँ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आने पे उसको लाइक करना मत भूलिएगा। आपके कोई डाउट्स हों, आपके कोई क्वेश्चंस हों तो प्लीज़ पूछिएगा। और मिलते हैं नए वीडियो के साथ जल्दी ही। Till then take care, good bye.